हेलो बच्चों, आज हम लोग कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री को टू बी कंटिन्यू किया जाए और एक्सरसाइज देखा जाए 6.2 और क्वेश्चन कवर करेंगे 11 टू 15। किस बुक से? तो न्यू RD Sharma के बुक से, न्यू एडिशन के बुक से, ठीक है। इसके पहले के जितने भी क्वेश्चन थे वो सब कवर हो चुका है, आपको प्लेलिस्ट में आप जाके चेक कर सकते हैं। हर एक चैप्टर का आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा और सारे एक्सरसाइज का सारा सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 में क्या है, if the point P two comma two is equidistance from the point A minus two comma K and B minus two K comma minus three, find K. यहाँ पे ये जो के के लिखा हुआ है दो जगह, उस के का क्या वैल्यू होगा ये निकालना है। Also find the length of AP, AP का लेंथ कितना होगा ये भी निकालना है। सबसे पहले आपको करना है क्या है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का क्वेश्चन रहेगा। हमेशा फिगर बनाओगे, हमेशा क्या बना लोगे, फिगर बना लोगे। क्यों? क्योंकि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री फिगर बनाओगे तो समझ में आ जाएगा करना क्या है हमें। तो पी पॉइंट जो दिया हुआ है टू कॉमा टू, यहाँ पे ये पी पॉइंट है टू कॉमा टू, ठीक है, और ये ए पॉइंट है माइनस टू कॉमा के, और इधर से आपका बी पॉइंट है minus two K comma minus three, ठीक है, minus two comma minus two K comma minus three, ये पी ए पी बी हो जाएगा। दोनों इक्वी डिस्टेंस, इक्वी मीन्स होता है इक्वल और डिस्टेंट मतलब होता है डिस्टेंस, इक्वल डिस्टेंस हो जाएगा। मीन्स पी ए किसके बराबर होगा, पी बी के बराबर हो जाएगा। तो आपको लिखना क्या है ऐसे, पी ए किसके बराबर, पीबी के बराबर। अब अंडर रूट अंडर रूट का फॉर्मूला होता है, क्योंकि डिस्टेंस फॉर्मूला किसमें होता है, रूट के अंदर होता है, तो रूट ना लगाएं, उसके कारण हम क्या करेंगे, पीए का square is equal to PB का स्क्वायर, पीए का स्क्वायर किसके बराबर, पीबी के स्क्वायर के बराबर। अब यहाँ पे फॉर्मूला लगाओगे X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे आप कर लीजिए क्या, पीए के जगह पे two minus minus plus two का होल स्क्वायर प्लस फिर से टू माइनस के का होल स्क्वायर इक्वल टू में, इसको मैंने एक्स वन वाई वन नहीं एक्स टू वाई टू मान लिया और नीचे वाले को एक्स वन वाई वन मान लिया है, ठीक है। उसी प्रकार इधर से भी अगर निकालोगे तो two plus two K whole square plus two minus minus plus three का होल स्क्वायर। बस इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, के का वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगा। यहाँ पे टू प्लस टू किसका स्क्वायर हो जाएगा, फोर का स्क्वायर। यहाँ ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो A square plus B square अब माइनस टू ए बी, तो टू टू सा फोर और के, ठीक है। फिर यहाँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यहाँ डायरेक्ट ही फोर लिख दें, समझ में आ जाएगा। टू का स्क्वायर कितना, फोर, यहाँ भी टू का square four, four K square, A square plus B square plus two A B, तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट के, और ये तीन दो पाँच, ये पाँच का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या होगा, चार का स्क्वायर कितना, सोलह, Plus four plus k square minus four k, तो इतना लाइन लिखिएगा sir, plus four plus four k square plus eight k, अब पाँच का स्क्वायर कितना, पच्चीस। अब सारी इस दर के जितने टर्म्स हैं सबको इधर लेके आओ, ये चार से ये चार कट जाएगा, क्यों, क्योंकि प्लस में है, उस तरफ आएगा तो माइनस में, और चार माइनस चार जीरो हो जाएगा। बचेगा क्या, फोर के स्क्वायर, बचेगा क्या, फोर के स्क्वायर, ये प्लस में के स्क्वायर है, उस तरफ जाएगा तो माइनस में, तो माइनस के स्क्वायर प्लस एट के, और ये माइनस में फोर के उस तरफ गया तो प्लस में फोर के, plus twenty five minus sixteen equal to zero. Sixteen क्यों, क्योंकि प्लस में सिक्सटीन है, उस तरफ आएगा तो माइनस में, four k square minus k square three k square, और ये दोनों को जोड़ोगे तो ट्वेल्व के, और इसको घटाओगे तो नौ इक्वल टू जीरो। आप यहाँ फैक्टराइज करो, हो जाएगा आराम से, या फिर तीन कॉमन ले लीजिए, ज़्यादा ईजी रहेगा, ठीक है, ज़्यादा आसान हो जाएगा। के स्क्वायर प्लस फोर के अब प्लस थ्री इक्वल टू में कितना, जीरो। तीन मल्टीप्लाई में उधर जाकर डिवाइड होगा तो जीरो में जीरो हो जाएगा, यहाँ बचेगा k square plus four k plus three equal to zero. अब थ्री को इस तरीके से एक्सपैंड करो, मिडिल टर्म फैक्टर वाला, ठीक है, तीन को इस तरीके से एक्सपैंड करो, दो टर्म में तोड़ो कि प्लस माइनस करे तो फोर और मल्टीप्लाई करे तो थ्री आ जाए, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा k square plus three k plus k plus three, और किसके बराबर, जीरो के बराबर। इस दोनों में के कॉमन, यहाँ के प्लस थ्री और यहाँ वन कॉमन, यहाँ भी k plus three equal to कितना, जीरो। तो मैं कर देता हूँ थोड़ा सा छोटा बस, क्योंकि थोड़े से छोटे में तो हो ही जाएगा। फिर हो जाएगा के प्लस थ्री और यहाँ k plus one equal to zero. दोनों को जीरो से इक्वेट करो, के प्लस थ्री को भी जीरो से इक्वेट और के प्लस वन को भी जीरो से इक्वेट। यहाँ के बराबर माइनस वन और यहाँ के बराबर माइनस थ्री, तो दो दो वैल्यूज हो जाएंगे, के बराबर माइनस वन भी और के बराबर माइनस तीन भी। ये तो के का वैल्यू निकालना था, यहाँ तक फाइंड की तो के तक तो निकल गया। Find the length A P, A P का लेंथ निकालना है। तो अब ए पी, ए पॉइंट क्या है, माइनस टू कॉमा के, के का वैल्यू क्या है माइनस थ्री भी, के का वैल्यू माइनस वन भी, मतलब एक बार इससे भी और एक बार इससे भी निकालना पड़ेगा। तो माइनस थ्री वाला पहले लिखते हैं और पी वाला तो सेम ही रहेगा बेचारा, two comma two. A P निकालना है। अब A P by using distance formula again, under root x two minus x one का होल स्क्वायर, तो टू प्लस टू का whole square plus two plus three का होल स्क्वायर, दो और दो चार का स्क्वायर और यहाँ पाँच का स्क्वायर, चार का स्क्वायर सोलह, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, और ऐड करोगे तो ये रूट फोर्टी वन यूनिट आ जाएगा, रूट फोर्टी वन यूनिट आ जाएंगे। नेक्स्ट एपी बराबर, अगला एपी निकालोगे तो किसके मदद से निकालना है अभी अगली बार, तो माइनस वन, मतलब ये जो फिर से अगर एक और फिगर बना लो, ए के जगह क्या लिखना है minus two comma minus one, और पी पॉइंट क्या ले लेना है टू कॉमा टू, पी पॉइंट क्या ले लेना है टू कॉमा टू। यहाँ पे आप लीजिएगा तो टू प्लस टू का whole square plus two plus one का होल स्क्वायर, ठीक है, ये two plus two four, four का स्क्वायर और ये थ्री का स्क्वायर, चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, रूट में करोगे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा और रूट से बाहर निकालोगे तो पाँच यूनिट हो जाएगा, ठीक है। कितने आ जाएंगे फाइव यूनिट। और सिंपल इजी ना, बहुत इजी। और इस टाइप का एक क्वेश्चन एग्जाम में आते रहते हैं, मतलब आप स्टार लगा सकते हो, इस टाइप के क्वेश्चन देते रहता है cbse. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में find a relation between x and y, relation निकालना है एक्स और वाई के बीच में, such that the point x comma y is equidistance from point three comma six and minus three comma four, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इक्विडिस्टेंस फिर से है, मीन्स इक्वल डिस्टेंस तो होगा ही, लेकिन यहाँ एक भी वैल्यू दिया हुआ नहीं है, दो दो अननोन है, तो ये आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकल सकता है, तो आपको रिलेशन निकालना है। और इस टाइप का भी क्वेश्चन बहुत आता है, प्री बोर्ड में आ सकता है, आपके फर्स्ट टर्म एग्जाम होगा उसमें आ सकता है, या फिर भगवान करे तो बोर्ड में आ सकता है। और यहाँ पे ए लिखोगे थ्री कॉमा सिक्स और बी लिख लोगे माइनस थ्री कॉमा फोर, ठीक है। तो पी पॉइंट हो जाएगा एक्स कॉमा वाई, एक हो जाएगा थ्री कॉमा सिक्स और बी हो जाएगा माइनस थ्री कॉमा फोर। अब यहां से क्या कीजिएगा, P A is equal to P B, P A equal to P B, तो पी ए का square equal to P B का स्क्वायर। फिर से वही फॉर्मूला लगाओगे, डिस्टेंस फॉर्मूला, अंडर रूट नहीं लगेगा क्योंकि स्क्वायर लगा दिए हैं, सेम पीछे वाला कॉन्सेप्ट है। तो एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर इस प्लस वाई माइनस सिक्स का होल स्क्वायर इसके बराबर एक्स प्लस थ्री का whole square plus y minus four का होल स्क्वायर, ठीक है। जिसका जैसा फॉर्मूला लग रहा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो A plus B, A minus B तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, जैसा फॉर्मूला लग रहा है वैसा लगा दीजिए। तो ए माइनस बी का whole square means A square plus B square minus two A B, A square plus B square minus two A B, ठीक है। और यहाँ आपका A square plus B square अब प्लस तीन दूनी छः x plus y square plus sixteen माइनस एट वाई, ठीक है। यहाँ ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इधर भी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और इधर ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और यहाँ ए माइनस बी का होल स्क्वायर। कुछ कट रहा है तो काटो, जैसे एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा, क्योंकि प्लस में है उस तरफ जाता माइनस में, ये भी वाई स्क्वायर प्लस में है उस तरफ जाएगा तो माइनस में। अब बचेगा क्या, तो यहाँ माइनस सिक्स एक्स बचा है, उधर में आपका प्लस में सिक्स एक्स, तो इधर आएगा तो माइनस सिक्स एक्स, फिर इधर माइनस ट्वेल्व वाई और वो प्लस में है, इधर आएगा तो सॉरी माइनस में है, इस तरफ आएगा तो प्लस में हो जाएगा। और यहाँ क्या क्या है, नौ और सोलह पच्चीस, सोलह नौ पच्चीस, और इधर ऐसे नौ नौ काट सकते थे, इस दोनों को जोड़ोगे तो फोर्टी फाइव प्लस में, इधर आएगा तो माइनस में, माइनस कीजिएगा तो माइनस ट्वेंटी आ जाएगा, यहाँ माइनस ट्वेल्व एक्स और माइनस फोर वाई, ठीक है। Minus six minus six, minus minus क्या होता है प्लस, तो प्लस कर लोगे। यहाँ क्या होता है माइनस प्लस माइनस, तो माइनस कर लीजिएगा। माइनस फोर कॉमन ले लो, ठीक है, जिसको कॉमन बोलते हैं, तो थ्री एक्स प्लस वाई इसके बराबर माइनस ट्वेंटी के बराबर, माइनस से काटोगे तो माइनस माइनस कटेगा, फोर के टेबल से काटेगा ट्वेंटी को तो फाइव टाइम्स में कट जाएगा, means three x plus y is equal to five. इतना लिख के छोड़ दो, या फिर बुक में आंसर हो सकता है three x plus y minus five equal to zero भी, ठीक है, बस हो गया। और इस टाइप का क्वेश्चन आते रहता है और इजी है बट एग्जाम में आ सकता है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन में प्रूव दैट द पॉइंट, मान लो ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है और ये C points are collinear. Collinear points होते हैं। कोलिनियर पॉइंट होता क्या है पहले, तो एक सिंगल लाइन पे तीन या तीन से अधिक पॉइंट्स, तीन या तीन से अधिक पॉइंट्स अगर लाई करता है तो ऐसे पॉइंट्स को हम लोग बोलते हैं कोलिनियर पॉइंट्स। अगर कोई भी सिंगल लाइन है उस पर तीन या तीन से अधिक पॉइंट्स हैं तो ऐसे पॉइंट्स को हम लोग बोलेंगे कौन सा पॉइंट्स, कोलिनियर पॉइंट। तो अब यहाँ कोलिनियर प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे, जैसे मान लो सपोज ये ए पॉइंट, ये बी पॉइंट और ये सी पॉइंट, तो सबसे पहले आप डिस्टेंस फॉर्मूला से ए बी निकालोगे, बी सी निकालोगे और ए सी निकालोगे, तीनों अलग अलग निकाल लेना। अब यहाँ तीनों में से किसी दो का sum, sum of any two, sum of any two is always equal to third, मतलब किसी भी दो को जोड़ो तीसरे के बराबर आना चाहिए। किसी दो का सम किसके बराबर होना चाहिए, तो तीसरे के बराबर होना चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है then these points are collinear. अगर ऐसा हो रहा है तो ये सारे पॉइंट जो हैं वो कोलिनियर हो जाएगा। तो सबसे पहले इस पॉइंट को ए ले लेना, इसको बी ले लेना और इसको सी ले लेना। तो सबसे पहले क्या निकालोगे, ए बी, सबसे पहले क्या A B, distance formula mention कर सकता है, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square. X two A B निकाल रहे हैं तो zero minus minus plus two का whole square plus one minus five का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा टू का स्क्वायर फोर, या फिर लिख लो एक बार टू का स्क्वायर और ये माइनस फोर का स्क्वायर।
टू का स्क्वायर फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ऐड करोगे ट्वेंटी आ जाएगा। बाहर ऐसे निकाल सकते हो, ट्वेंटी को क्या लिख सकते हो, तो पंचों का बीस, तो two root five unit, two root five unit, क्योंकि डिस्टेंस है तो यूनिट तो होगा ही होगा। नेक्स्ट बी सी अगर निकालोगे, अब फॉर्मूला नहीं लिखेंगे क्योंकि एक बार लिख दिए, बी से सी निकालोगे तो टू माइनस जीरो का whole square plus minus three minus one का होल स्क्वायर, ये आ जाएगा आपका टू का स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस फोर का स्क्वायर। टू का स्क्वायर फोर और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, इस दोनों को भी ऐड करोगे तो ट्वेंटी, और ट्वेंटी को लिख सकते हो टू रूट फाइव यूनिट। ठीक है, ये तो दो आ गए अलग अलग, लेकिन दोनों ही सेम है। अब ए सी निकालेंगे, अब किसका निकालेंगे, ए से सी का पॉइंट। ए से सी अगर निकालोगे ये हो जाएगा टू प्लस टू का whole square minus three minus five का स्क्वायर, दो और दो चार का स्क्वायर और ये माइनस एट का स्क्वायर, एटी। एटी को कैसे लिखो, सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी, सोलह पच्चे अस्सी, तो सोलह के बदले चार और रूट पाँच। अगर नहीं आएगा तो प्राइम फैक्टराइजेशन से आप ये वैल्यू निकाल सकते हो। प्राइम फैक्टराइजेशन कर लो, दो के बदले एक, जो स्क्वायर रूट पड़े थे क्लास एट में उस वाले फॉर्मूले से। अब यहाँ ये चार है, ये दो दो है, मतलब ए बी और बी सी को अगर ऐड कर रहे हैं, ए बी और बी सी को ऐड कर रहे हैं, two root five plus two root five किसके बराबर आ रहा है, फोर रूट फाइव के बराबर आ रहा है। ठीक है, A B plus B C किसके बराबर, चार रूट पाँच, और चार रूट पाँच किसके बराबर है, ए सी के बराबर है। Means A B plus B C किसके बराबर है, ए सी के बराबर। ऐसा जरूरी नहीं है कि A B plus B C ही तीसरे के बराबर मतलब ए सी के बराबर हो। सम ऑफ एनी टू, मतलब ये दोनों का भी सम इसके बराबर था तो भी कोलिनियर है, इस दोनों का भी सम इसके बराबर था तो भी कोलिनियर है। ठीक है, तो अब अगर इक्वल आ गया तो आप लिख सकते हो A comma B and C are collinear. ठीक है, A comma B and C मतलब ए बी सी तीनों पॉइंट जो है वो कोलिनियर है, बस इतना ही करना है। ठीक है, ये भी प्रूफ करने के लिए आ सकता है एग्जाम में, RD Sharma जरूर बनाना कॉन्सेप्ट के लिए। क्वेश्चन नंबर 14 में, if the point A two comma minus four is equidistance from P three comma eight and Q minus ten comma Y, find the value of Y and also find the distance P Q. मतलब क्वेश्चन नंबर 11 जैसे बनाए थे सेम टू सेम उसी टाइप का, लेकिन यहाँ ए दिया हुआ है, ए का पॉइंट क्या है टू कॉमा माइनस फोर, और इधर में आपका पी है थ्री कॉमा एट, और इधर में आपका क्यू है माइनस टेन कॉमा, ठीक है। अब यहाँ भी इक्वी डिस्टेंस, इक्वी डिस्टेंस मीन्स क्या होता है, इक्वल डिस्टेंस, तो पी ए और ए क्यू इक्वल कर लोगे, पी ए किसके बराबर, क्यू ए के बराबर। फिर स्क्वायर कर लोगे तो पी ए का स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, तो क्यू ए का स्क्वायर के बराबर। डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लीजिएगा, तो टू माइनस थ्री का whole square plus minus four minus eight का होल स्क्वायर इक्वल टू में इधर से क्यू ए निकालोगे तो two minus minus plus ten है ना, या तो प्लस टेन का whole square plus minus four और माइनस वाई का whole square, minus four minus y का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व करोगे तो माइनस वन आ जाएगा, फिर इसको सॉल्व करोगे तो माइनस ट्वेल्व और इसको ऐड करोगे तो बारह। और यहाँ देखो, यहाँ भी माइनस है, यहाँ भी माइनस है, जब दोनों जगह माइनस हो ना तब यहाँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाओगे। जब भी दोनों जगह माइनस हो, देखो समझा भी दूँ हम आपको, तो माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इसको एक्सपैंड करोगे तो माइनस कॉमन लोगे, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा। माइनस का स्क्वायर पॉजिटिव, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है, ये बचेगा क्या, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, मतलब ए प्लस बी का होल स्क्वायर आपको तोड़ना है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट है, याद रखना। ये चार का स्क्वायर सोलह प्लस वाई स्क्वायर चार दूनी आठ वाई, ठीक है। वन का स्क्वायर वन, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस और ये भी बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस plus sixteen plus y square plus eight, ये एक सौ चालीस और ये एक सौ चालीस कट जाएगा क्योंकि प्लस में उस तरफ आएगा तो माइनस में। अब लिखोगे तो y square plus eight y plus sixteen minus one, plus sixteen minus one, ये प्लस में वन है उस तरफ जाए तो माइनस में, तो y square plus eight y plus fifteen is equal to zero हो जाएगा। अब फिफ्टीन को इस तरीके से तोड़ो कि एट आ जाए, तो फाइव इंटू थ्री, पाँच और तीन, तो ये y plus five y plus three y और प्लस फिफ्टीन इसके बराबर जीरो के बराबर। Y कॉमन तो y प्लस फाइव और यहाँ से तीन कॉमन y प्लस फाइव, तो y प्लस फाइव आ जाएगा और यहाँ y प्लस थ्री आ जाएगा। जीरो से इक्वेट कर लो दोनों को बस, तो y plus five is equal to zero और y plus three is equal to भी ज़ीरो, देन y बराबर माइनस थ्री और यहाँ y बराबर माइनस फाइव, तो दो दो वैल्यू आ गए, माइनस पाँच भी और माइनस तीन भी, ठीक है। जैसे दो दो वैल्यू आ गया माइनस पाँच माइनस तीन, अब क्या निकालना है आपको, पी क्यू निकालना है, पी से क्यू, तो फिर से पी क्यू दो दो बार निकलेगा क्योंकि एक बार माइनस पाँच से निकलेगा, एक बार माइनस तीन से निकलेगा। तो पी क्यू आप वैल्यू बनाओगे फिर से लाइन से, पी बराबर तीन कॉमा आठ और क्यू अगर बना लिए तो माइनस टेन कॉमा माइनस, ठीक है।
ऐसा minus ten comma minus three का होल स्क्वायर माइनस पाँच और माइनस आठ का होल स्क्वायर माइनस तेरह का स्क्वायर और ये आठ पाँच तेरह, ये भी तेरह का square, one sixty nine plus one sixty nine, नौ दूनी अट्ठारह, सोलह दूनी बत्तीस, एक तैंतीस, थ्री थ्री एट आ जाएगा। और थ्री थ्री एट को तोड़ोगे तो तेरह, वन सिक्सटी नाइन इंटू टू है ना, तो थर्टीन रूट टू आ जाएगा यूनिट। ठीक है, एक तो ये हो गया। दूसरा पी क्यू का फिर से अगर लाइन बनाओगे ये माइनस पाँच की जगह इस बार माइनस तीन लिख लो, माइनस पाँच के जगह क्या लिख लो, माइनस तीन। फिर से अगर पी क्यू निकालिएगा डिस्टेंस फॉर्मूला ही यूज़ करके, इस बार हो जाएगा माइनस टेन माइनस थ्री का होल स्क्वायर अब प्लस माइनस थ्री माइनस एट का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका माइनस तेरह का स्क्वायर और ये आठ पाँच आठ तीन ग्यारह का square, one sixty nine plus one twenty one add कर लो, दस आठ नौ और दो, टू नाइन्टी। ये रूट से बाहर नहीं निकल सकता, इतना ही आंसर हो जाएगा अंडर रूट टू नाइन्टी, बस हो गया सिंपल सा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के बाद fifteen, the three vertices of the parallelogram are three comma four, three comma eight, nine comma eight. Find the what fourth vertex. चौथा वर्टेक्स जो होगा वो आपको बताना है। तीन वर्टेक्स दिया हुआ, चौथा बताना है आपको। तो यहाँ करोगे क्या, सबसे पहले आप एक पैरेललोग्राम बना लोगे। ठीक है, क्या बना लोगे, पैरेललोग्राम। बनाने के बाद नेमिंग कर लीजिए ए, पहला वाला पॉइंट लिख लो थ्री कॉमा फोर, दूसरा बी, इसका लिख लोगे थ्री कॉमा एट, तीसरा सी नौ कॉमा आठ, और यहाँ डी ये नहीं पता है तो आप ए कॉमा बी मान लो। डी पॉइंट को क्या मान लो, ए कॉमा बी। अब क्या कीजिए, इसका डायगोनल निकाल लीजिए। ठीक है, एक डायगोनल इधर और दूसरा डायगोनल इधर। ये किस पॉइंट पे इंटरसेक्ट किया, ओ पे। सपोज डायगोनल को मान लेते ओ, और यहाँ पे जो पॉइंट होगा वो एक्स कॉमा वाई होगा, ये एक्स कॉमा वाई होगा। अब डिस्टेंस फॉर्मूला से नहीं बनाएंगे, मिड पॉइंट से लगाएंगे तुरंत बनेगा। अब यहाँ मिड पॉइंट का फॉर्मूला क्या होता है आपको सिखाया भी जाएगा, एक्स बराबर x one plus x two whole divided by two. X is equal to क्या होता है, x one plus x two divided by two, या फिर वाई बराबर अगर देखोगे तो y one plus y two whole divided by two. X is equal to x one plus x two divided by two और वाई बराबर y one plus y two divided by two. अब ए सी के लिए निकालेंगे, फॉर ए सी।
एक बार डायगोनल ए सी से निकाल लेंगे, एक बार डायगोनल बी डी से निकाल लेंगे, दोनों को इक्वल कर लेंगे। तो इसमें अगर x लिखेंगे तो x किसके बराबर होगा, x1 plus x two divided by two, मतलब थ्री प्लस नाइन और डिवाइडेड बाई दो, तो ये कितना आ जाएगा बारह बाई दो। मत काटो, ऐसे आप छः कर सकते हो लेकिन मत काटो क्योंकि उसमें भी टू आएगा, कट जाएगा। और यहाँ y बराबर हो जाएगा four plus eight by twelve, वाह ये भी बारह बाई दो, ठीक है, दोनों सेम ही आ रहा है। अब फॉर बी डी अगर निकालोगे बी डी वाले की तरफ से, तो एक तो ए है और एक थ्री है, x is equal to A plus three और डिवाइडेड बाई टू, और y बराबर अगर निकालोगे तो एक तो b है और दूसरा क्या है एट, ठीक है, बाई टू। अब x बराबर ऐसा है, y बराबर ऐसा है, और x ही बराबर हम लोग ऊपर निकाल चुके हैं ट्वेल्व बाई टू, तो यहाँ ट्वेल्व बाई टू लिख देंगे और यहाँ a plus three whole divided by two, ये टू से ये टू कैंसिल आउट, प्लस में थ्री इधर आएगा तो माइनस में थ्री, ए बराबर, तो ए किसके बराबर आ जाएगा, बारह में से तीन जाएगा तो नौ, बारह में से तीन जाएगा कितना आ जाएगा नौ आ जाएगा, तो ए आ गया। Y के जगह भी अगर लिखोगे तो वही सेम चीज़ ट्वेल्व बाई टू और यहाँ b plus eight divided by two, ये टू से ये टू भी जाएगा, क्यों, क्योंकि डिवाइड में इधर है तो मल्टीप्लाई, दो से दो कट जाएंगे, कटने के बाद ये प्लस में आठ है, इधर आएगा तो माइनस में आठ, और ये किसके बराबर बी, तो बी बराबर कितना चार। मीन्स जो डी वर्टेक्स है, चौथा वर्टेक्स डी जो है ए कॉमा बी था, मीन्स नाइन कॉमा फोर आ जाएगा, ठीक है, और यही फाइनल आंसर हो जाएगा। और इसी के साथ हमारा ये वीडियो जो होता है वो समाप्त, ठीक है। Thank you so much यहाँ तक पूरा कंप्लीट देखने के लिए। और आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ उसको लाइक कर लेना, दोस्तों के बीच में शेयर कीजिएगा, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कंप्लीट RD Sharma का सोल्यूशन देखना है तो ठीक है। और एक चीज़ गर्व से बोलोगे, जय हिंद जय भारत। और साथ में आप कमेंट करके हमें बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, या फिर किसी प्रकार का कोई भी डाउट्स है स्टडी से रिलेटेड, मैथ से रिलेटेड, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए thank you.